Hello everyone, this is Priya Mishra and welcome to JR Tutorials. तो कैसे हो गाइस? I hope सभी मजे में होंगे और बढ़िया तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे। चलो सो आज का लेक्चर है हमारा 10th standard history का चैप्टर नंबर 5, जिसका हमने लेक्चर नंबर 1 एंड 2 कंप्लीट कर लिया है। अगर आप सभी ने नहीं देखा हुआ है तो जल्दी से जाकर उन दोनों लेक्चर्स को कंप्लीट करो, क्योंकि उन दोनों लेक्चर्स को अगर आप कंप्लीट करोगे तभी आपको आगे के सारे पॉइंट समझ में आएंगे, इसीलिए ठीक है। सो जरूर जरूर से जाकर देख लेना। और ये है हमारा चैप्टर नंबर 5 जिसका नाम है Mass Media. Mass Media क्या होता है, किस लिए होता है, इससे रिलेटेड बहुत सारा INTRODUCTION लेक्चर हमने फर्स्ट लेक्चर में देखा हुआ था, बहुत सारे टॉपिक को भी कवर कर लिया है, तो जल्दी से जाकर ज़रूर से देख लेना। और ये है आज का हमारा लेक्चर नंबर 3 इस चैप्टर का। ओके चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें Mass Media हमने कंप्लीट किया है कि Mass Media क्या होता है, हम कम्युनिकेशन के लिए Mass Media का यूज़ करते हैं। अभी के टाइम पर आपने बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है, जैसे यूट्यूब है, जिससे हम क्या कर रहे हैं, कम्युनिकेट कर रहे हैं। आप मुझे देख रहे हैं, आपको कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट्स बोलेंगे, मेरी इंस्टा आईडी होगी तो आप इंस्टा पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। चलो इंस्टा आईडी में मैं दे देती हूँ आपको। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, मुझसे कम्युनिकेट कर सकते हैं, मुझसे बातें कर सकते हैं। ओके, सो ये क्या है, मेरी इंस्टा आईडी है। उसी तरह से यूट्यूब होता है, उसी तरह से ट्विटर होता है, टेलीग्राम होता है। ये सारी चीज़ें क्या है, ये एक तरह से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, ये सारी चीज़ें हम लोगों के साथ कम्युनिकेट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं कि नहीं। व्हाट्सएप हो गया, फेसबुक हो गया, इससे हम बातें कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती है। तो इन सभी चीज़ों के लिए हम जैसे इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, उसी तरह से जो पहले का टाइम पीरियड था उस टाइम पर किस चीज़ का इस्तेमाल करते थे, तो सभी लोग किसका इस्तेमाल करते थे, न्यूज़पेपर का इस्तेमाल करते थे। अगर किसी को किसी भी जगह का इंफॉर्मेशन चाहिए तो उससे वो किसको रेफर करते थे, न्यूज़पेपर को पढ़ना सबसे ज़्यादा प्रेफर करते थे। न्यूज़पेपर पढ़ने से उन्हें पता चलता था कि कौन से स्टेट में कौन सा पॉलिटिशियन ने क्या किया हुआ है, किस तरह के अलग अलग चीज़ें हो रही है, कौन सा कौन सी जगह पे डेवलपमेंट ज़्यादा हो रही है, इस इस तरह की बहुत सारी अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट न्यूज़। जैसे अभी के टाइम पर आप लोग, अभी भी बहुत सारे लोग जो पहले के लोग हैं, अगर आपके भी फादर ज़्यादातर प्रेफर करते होंगे कि न्यूज़पेपर को रीड करें, ठीक है। तो ये चीज़ें हमने देखी हुई है लेक्चर नंबर 1 एंड 2 के अंदर कि हमें किस किस तरह से कौन कौन सी चीज़ें आ जाती है और उसे हम किस तरह से यूज़ करते हैं, ठीक है। अब आज का जो हमारा टॉपिक है, हमने उसी के साथ साथ कौन कौन से चीज़ों के बारे में देखा हुआ था। हमने देखा हुआ था हमारा फर्स्ट जो न्यूज़पेपर आया था जिसका नाम क्या था बच्चों, बंगाल गैजेट था हमारा फर्स्ट न्यूज़पेपर का नाम। उसके बाद दर्पण आया हुआ था, फिर जाके प्रभाकर आया हुआ था, उसके बाद ज्ञानोदय आया हुआ था, केसरी एंड मराठा न्यूज़पेपर आया हुआ था, है कि नहीं? ये सारे न्यूज़पेपर आए हुए थे और ये सारे न्यूज़पेपर किसने, कौन इनका एडिटर था, कौन से टाइम पर थे, तो ये सारी चीज़ें हमने उस लेक्चर्स के अंदर डिस्कस किया हुआ है, जल्दी से जाकर ज़रूर देख लेना। ओके चलो, सो आज का हमारा न्यू टॉपिक है क्या है, मैगजीन्स एंड जर्नल्स। क्या है हमारा मैगजीन एंड जर्नल्स। अब मैगजीन क्या होता है बच्चों, जो ज़्यादातर आप लोग मैगजीन्स में कैसे बताओ आप सभी को, अगर आप कभी मॉल वगैरह में जाते होंगे, ठीक है, मॉल्स में जाओगे या फिर अगर आप आ, कोई अच्छे बड़े कैफ़ेज़ में जा रहे हो तो वहाँ पर म्यूज़िक तो होता ही है कुछ कुछ। जैसे अगर आप गाँव के पहले, अगर आप लोग यूपी बिहार से बिलोंग करते हैं तो अगर आप गांव जाते वाले ना, गांव जा, जो गांव पहुंचने के बाद, जैसे पटना या मुजफ्फरपुर पहुंचने के बाद आप बस से जाएंगे ना अपने गांव की तरफ, तो ना बस के अंदर टीवी लगा होता है, वहाँ पे एंटरटेनमेंट वही चालू होता है, ठीक है। उसी तरह से जो अलग अलग कैफ़ेज़ या फिर मॉल्स में ना मैगजीन्स को रखा जाता है और उस मैगजीन से क्या करते हैं, जो लोग आते जाते लोग हैं, बैठे हुए हैं, टाइम पास के लिए कुछ नहीं होता है, तो उस टाइम पर वो कोई न्यूज़पेपर या फिर मैगजीन को प्रेफर करते हैं कि पढ़ लेते हैं। उसमें डेली बेसिस पे कहाँ पे क्या हो रहा है, मंथली जो अलग अलग मैगजीन्स आती है, बहुत सारे मैगजीन्स के नेम होते हैं। उसी तरह से उस टाइम पर भी इस तरह की बहुत सारी चीज़ों को प्रोड्यूस किया गया था, जर्नल्स को प्रोड्यूस किया गया था, उसमें हिस्ट्री से रिलेटेड बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हमें पता चलती थी, हिस्टोरियोग्राफी से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें पता चलती थी, कुछ पॉइंट्स पता चलते थे। साथ ही साथ जो डेली एंड वीकली बेसिस पे, क्वार्टरली, सिक्स मंथ पर ऐसे अलग अलग न्यूज़पेपर आते थे और ऐसी बहुत सारी अलग अलग पब्लिकेशंस होती थी, ठीक है। तो उन्हीं सबको हमें देखना है। जो ये मैगजीन्स होती है वो नॉर्मली रोज़ रोज़ नहीं आती है, हाँ आती है रोज़ रोज़ डेली बेसिस पर भी मैगजीन्स होती है, ठीक है। और साथ ही साथ जो वीकली बेसिस पे ज़्यादातर वो मोस्टली वीकली बेसिस पे होता है, ठीक है। एक बंच होता है, बंच ऑफ पेपर होता है, ठीक है। वो ऐसा नहीं होता कि एक सिंगल शीट होता है, वो बंच ऑफ पेपर होता है, उसे ही हम लोग मैगजीन कहते हैं, ठीक है। तो वो ज़्यादातर वीकली बेसिस पे होता है, साथ ही साथ वो मंथली होता है, क्वार्टरली होता है, सिक्स मंथ पर होता है, एनुअल होता है। ऐसी बहुत सारी बड़ी बड़ी जो कंपनीज होती है, बड़ी बड़ी जो अलग अलग मैगजीन्स की कंपनीज होती, मतलब मैगजीन में वो अपनी अलग अलग न्यूज़, मतलब डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों के बारे में, पब्लिकेशंस के बारे में, अलग अलग चीज़ों के बारे में उसके अंदर बंच बनाकर, मतलब पेपर्स का एक बंच के तरह बनाकर वो लॉन्च करते हैं और फिर लोग उसे क्या करते हैं, पढ़ना प्रेफर करते हैं। उसे न्यू एक तरह से नॉलेज मिलता है कि हाँ इस जगह पर ये हो रहा है, या फिर अलग अलग हीरो हीरोइन के बारे में आ जाता है, तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें आती है, ठीक है। उसी के साथ साथ जो ये न्यूज़ पे मैगजीन आया हुआ था, तो फर्स्ट मैगजीन जब आया हुआ था तो उसे किसने लाया हुआ था, जिनका नाम है बाल शास्त्री जांभेकर। बाल शास्त्री जांभेकर ने स्टार्ट किया हुआ था फर्स्ट मंथली मैगजीन। उन्होंने फर्स्ट मंथली मैगजीन स्टार्ट किया हुआ था जो कि मराठी में है और मराठी में लिखा जाने वाला ये फर्स्ट मैगजीन है, ठीक है, याद रखना है। फर्स्ट टाइम मैगजीन मराठी में लिखा गया था और उस मैगजीन को किसने लिखा हुआ था, बाल शास्त्री जांभेकर इन्होंने लिखा हुआ था। और वो कहाँ पर आया हुआ था, कहाँ पर फर्स्ट टाइम उसे डिस्ट्रीब्यूट किया गया था, उसे सॉरी उसका नाम क्या था, दीग दिग्दर्शन, उसका नाम क्या था, दिग्दर्शन नाम था। एंड आई गेस वो मुंबई, यस मुंबई के अंदर आई गेस वो आया हुआ था, मतलब महाराष्ट्र का है तो ऑफकोर्स महाराष्ट्र के अंदर फर्स्ट टाइम उसे लॉन्च किया गया होगा। और साथ ही साथ उसका नाम क्या रखा गया था, दिग्दर्शन। क्या नाम रखा हुआ था, दी-, दिग्दर्शन, ठीक है। तो ये याद रखना है आपको, ठीक है। फर्स्ट टाइम एक मैगजीन आया था जिसको किसने आ, किसने लिखा हुआ था, फर्स्ट टाइम उस मैगजीन को स्टार्ट किसने किया हुआ था, बाल शास्त्री जांभेकर ने किया हुआ था, जो कि मराठी मैगजीन था और उसका नाम क्या रखा गया था, दिग्दर्शन उसका नाम रखा गया था, ठीक है। तो ये एक मैगजीन है जिसके अंदर उन्होंने बहुत सारी वेरियस टॉपिक के ऊपर इंफॉर्मेशन लिख के दिया हुआ था। साथ ही साथ जैसे अलग अलग मतलब सोशल रिलेटेड, सोशल में सोशली कौन कौन सी चीज़ें हो रही है, हमारे आसपास कौन कौन सी अलग अलग चीज़ें हो रही है, इस चीज़ से बहुत सारे रिलेटेड ऐसे लोगों के अंदर अवेयरनेस फैलाना, इस तरह की बहुत सारी चीज़ों के ऊपर वो वर्क करने का काम भी करते थे, ठीक है। उसके बाद आया था आ, हमारा एक जर्नल, एक हाँ ओके सो एक जर्नल आया हुआ था जिसका नाम क्या था, आ, प्रगति, ठीक है। प्रगति एक जर्नल आया हुआ था, कौन से टाइम पर आया हुआ था, 1929 के टाइम पर आया हुआ था एक जर्नल जिसका नाम क्या था, प्रगति नाम था। एंड उसे किसने लिखा हुआ था, त्र्यंबकर, त्र्यंबकर शंकर, त्र्यंबकर शंकर सेजवाकर, सेजवालकर, ठीक है, इन्होंने लिखा हुआ था इस जर्नल को, ठीक है। जर्नल के अंदर बहुत सारी अलग अलग हिस्ट्री से रिलेटेड, बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक से रिलेटेड बातों को एक्सप्लेन किया जाता है, उसे पढ़ के लोगों को पता चलता है, हिस्टोरियोग्राफी के बारे में पता चलता है, हिस्ट्री से रिलेटेड बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों के बारे में उन्हें पता चलता है, ठीक है। आई होप सो सबको इतना क्लियर हो गया होगा, ठीक है। उसके बाद साथ ही साथ बहुत सारी, अब जैसे एक आया तो एक के बाद बहुत सारे और भी लोगों ने इस तरह की मैगजीन्स को बनाना, मैगजीन को छापना और साथ ही साथ लोगों तक डिस्ट्रीब्यूट करना, ऐसी बहुत सारी चीज़ों को शुरू कर दिया था। उसके बाद उसके बाद भी और एक और चीज़ आया था इंडियन हिस्ट्री के अंदर, हमारे इंडियन हिस्ट्री के अंदर और भी चीज़ें बताई हुई है, पीरियोडिकल्स। पीरियोडिकल्स भी क्या होता है, पीरियोडिकल्स और मैगजीन एक तरह से सेम सिमिलर होता है, वो भी क्या होता है, एक बंच के तरह होता है, उसे हम लोग रेफर कर सकते हैं। किस तरह से रेफर कर सकते हैं, जैसे हमें कुछ डेली बेसिस पे, सॉरी वीकली बेसिस पे, मंथली बेसिस पे, क्वार्टरली, सिक्स मंथ पर, ईयरली हमें कुछ नॉलेज वगैरह चाहिए होता है, एक बंच के तरह होता है, तो वो लॉन्च किया जाता है, लोगों तक पहुंचाया जाता है। एक तरह से बंच रहता है, एक बंच ऑफ पेपर रहता है जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई होती है, ठीक है। सो वो भी क्या होता है, पीरियोडिकल होता है, और पीरियोडिकल और मैगजीन थोड़ा बहुत एक दूसरे से सिमिलर ही होते हैं, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी पीरियोडिकल्स आने लग गई थी हमारे इंडियन हिस्ट्री के अंदर। और साथ ही साथ एक मराठी जर्नल आया हुआ था सच एज भारतीय इतिहास, भारतीय इतिहास आणि सं आणि।
आ, सम संस्कृति, ओके संस्कृति, संस्कृति नहीं है संस्कृति है, ठीक है। सो ये याद रखना है, संस्कृति मत लिख के आ जाना आप, संस्कृति लिखा हुआ है, ठीक है। तो संस्कृति मतलब हमारा भारतीय इतिहास यानी संस्कृति मतलब कि जो भारत का इतिहास है और उसका जो उसकी जो संस्कृति है उस चीज़ से रिलेटेड ऐसे बहुत सारी अलग अलग ऐतिहासिक पीरियोडिकल्स आए हुए थे, ठीक है। यस, महा महाठा, हाँ क्या लिखा हुआ है, मराठा, ओके मराठवाड़ा, मराठवाड़ा इतिहास, ओके मराठवाड़ा इतिहास ऐसा एक आया हुआ था पब्लिकेशन, मतलब एक आ, जैसे पीरियोडिकल्स के फॉर्म में वो लॉन्च किया गया था, लोगों के लोगों तक पहुंचाया गया था और उसके अंदर बहुत सारी अलग अलग चीज़ें सिटीज़ के बारे में, इस तरह की बहुत सारी चीज़ों के बारे में नॉलेज मिलता था, ठीक है। चलो आई होप सो सबको बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा, ठीक है। मैगजीन क्या होता है और जर्नल, जर्नल्स क्या होता है, पीरियोडिकल क्या होता है, बस एक बार शॉर्ट रिवाइज कर लेते हैं कि फर्स्ट टाइम किसने मराठी में लिखा हुआ था, मैगजीन को किसने लिखा हुआ था, बाल शास्त्री जांभेकर ने लिखा हुआ था, ठीक है। उसके बाद क्या आया था, बाल शास्त्री जांभेकर ने दिग्दर्शन, दिग्दर्शन को लिखा हुआ, मतलब उसका नाम रखा था, जो मैगजीन था उसका नाम रखा हुआ था क्या, दिग्दर्शन नाम रखा हुआ था। उसके बाद एक जर्नल लिखा गया था, जर्नल का जर्नल कौन से टाइम पर लोगों तक पहुंचाया गया था, लॉन्च कब किया गया था, नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में उसे लॉन्च किया गया था। किसके द्वारा लॉन्च किया गया था, त्र्यंबकर शंकर के द्वारा, त्र्यंबकर शंकर जी के द्वारा लॉन्च किया गया था इसे। साथ ही साथ ऐसी बहुत सारी अलग अलग चीज़ें हिस्ट्री से रिलेटेड बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों के बारे में इन सब के अंदर नॉलेज होता था, लोगों को पता चले इसके वजह से, ठीक है। साथ ही साथ और भी चीज़ों के ऊपर ध्यान देने लग गए थे, हमारे इतिहास के ऊपर ध्यान देने लग गए थे और इसके वजह से भारतीय इतिहास यानी संस्कृति से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ों चीज़ों की पीरियोडिकल्स के फॉर्म में उसे लॉन्च किया गया था। मराठवाड़ा मराठवाड़ा इतिहास परिषद ऐसा एक प्रतिकार, ठीक है, एक प्रतिकार, ये एक may be cities for example है, ऐसे बहुत सारी चीज़ों के बारे में नॉलेज मिलता था, ठीक है। सो आई होप सो सबको क्लियर हो गया होगा। ओके चलो आगे बढ़ जाए, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, ओके नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा, इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल डिजिटल जर्नलिज्म, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक एंड डिजिटल जर्नलिज्म। अब जैसे जैसे टाइम पीरियड आगे बढ़ेगा तो क्या हम पेपर के अंदर ही घुसे रह जाएंगे क्या? नहीं, हमने थोड़ा सा डेवलपमेंट किया आगे जाके, जैसे जैसे हमने डेवलपमेंट किया मतलब कि हमने टेक्नोलॉजी का सहारा ले लिया था, टेक्नोलॉजी के हाथ को हमने ज़ोरों से थाम लिया था और अभी तक हम दिन पे दिन प्रगति करते जा रहे हैं। अभी हम छोटे से छोटा स्मार्टफोन यूज़ करते हैं, बड़े बड़े टैब्स यूज़ करते हैं, बहुत बड़े बड़े साइज़ के कंप्यूटर्स, लैपटॉप्स, मिनी, बड़े, ऐसे बहुत सारी चीज़ों का हम यूज़ करते हैं और इतना ज़्यादा मतलब ना।
एक बोलते हैं ना वर्ल्ड में अगर बोला जाए ना तो इंटरनेट के यूज़र में ना इंडिया का भी बहुत ज़्यादा नाम आने लग गया है, ठीक है। सो ऐसे इस तरह की डेवलपमेंट से हमने बहुत ज़्यादा मतलब धीरे धीरे हमने क्या किया है, बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट किया है। जैसा कि अभी आप सभी को दिख ही रहा होगा, हम यूट्यूब से एक दूसरे से कॉन्टैक्ट कर रहे हैं कि नहीं, मैं आपको पढ़ा रही हूँ, आप पढ़ रहे हैं, तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हो रही हो रही है, ठीक है। तो जब फर्स्ट टाइम टेक्नोलॉजी मतलब थोड़ा बहुत डिजिटलिज्म का टाइम पीरियड आ रहा था, उस टाइम पर बहुत सारी अलग अलग चीज़ें आ रही थी, सोशल मीडिया से रिलेटेड डेवलपमेंट होने लग गया था, वेब चैनल्स आ गए थे, बहुत सारे अलग अलग यूट्यूब आ गया था, यूट्यूब से रिलेटेड बहुत सारी, इसके अंदर क्या आ जाता है, इलेक्ट्रॉनिक एंड जर्नलिज्म के अंदर बहुत सारी चीज़ें आ जाती है, बहुत सारी अलग अलग डेवलपमेंट से, जैसे कि अभी यूट्यूब हो गया या कोई भी इंस्टाग्राम प्लेटफॉर्म हो गया, टे, आ, ये टेलीग्राम हो गया, ट्विटर हो गया, तो ये सारी चीज़ें क्या है, ये एक हमारा आ, एक प्लेटफॉर्म है जिससे हम क्या कर सकते हैं, एक माध्यम है कम्युनिकेट करने का एक माध्यम है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें, वहाँ से हमें बहुत सारा नॉलेज मिलता है। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ों के ऊपर उन्होंने ध्यान देना भी शुरू कर दिया था धीरे धीरे, जब इलेक्ट्रॉनिक के अंदर वो घुसना शुरू किया। तभी फर्स्ट टाइम क्या आया था, हमारा रेडियो आया था, ठीक है। सो फर्स्ट टाइम रेडियो आ चुका था। अब जो ये रेडियो था, रेडियो के अंदर हमें आ, अब मैंने मैं जब से आ, इस दुनिया में आई हुई हूँ तो मैंने कभी रेडियो तो नहीं देखा हुआ है, बट ये है कि मैंने रेडियो में जो वो आ, रील्स लगाए हुए होते थे ना, उस तरह के रील्स मैंने देखे हुए हैं। रील्स मतलब मैं ना जब भी बहुत सी छोटी थी, लगभग चार पाँच साल की रही होंगी, जब भी चार पाँच साल की रही होंगी ना, स्टैंडर्ड कौन से क्लास में थी वो तो मुझे याद नहीं है, पर चार पाँच साल की I guess मैं रही होंगी या तीन चार साल की, तो मुझे ये याद है कि तीन चार साल या चार पाँच साल की रही होंगी। तो उस टाइम पर ना मैंने वो टेप देखा हुआ है, तो ऐसे गोला गोला पूरा ऐसे घुमा हुआ होता था, हम उसे निकालते थे। तो वो मैं ना, मैं जिस घर में रहती थी ना, हम रेंट पे रहते थे जिस घर में, तो उसके छत पर बहुत सारा रखा हुआ रहता था। तो मैं और मेरा छोटा भाई उसके साथ बहुत ज़्यादा खेलते थे, एक दूसरे को बांध देते थे। तो वो रील होता था, मम्मी पापा बोलते थे इसे रील बोलते हैं। पहले के टाइम पर हम इसका ही इस्तेमाल करते थे, किसके लिए, रेडियो के अंदर डाल के बहुत सारी अलग अलग प्रोग्राम्स को सुनना, गाने को सुनना, इस तरह के कैसेट के साथ में कैसेट्स होते थे, गोला सा कैसेट होता है, अभी तो आप लोग को नॉर्मली दिखाई नहीं देगा कहीं पे भी, ये बहुत पहले के टाइम पर होता था, ठीक है। तो मैं भी अभी की हूँ, बहुत पहले की नहीं हूँ, इसके वजह से मुझे भी नहीं पता है, ठीक है। सो कैसेट होते हैं, ऐसे बहुत सारी अलग अलग चीज़ें होती थी। रेडियो के अंदर उसे पुट ऑन किया जाता, रेडियो के अंदर कैसेट्स को डाला जाता था, सीडी प्लेयर्स होते थे, तो वो सबको देख के हम लोग चीज़ें पता चलती थी हमें, ठीक है। सो ऐसे टेप रिकॉर्डर्स होते थे, लोग रेडियो खरीदते थे और रेडियो से डायरेक्टली उन्हें पता चलता था, बहुत सारे अलग अलग न्यूज़ेस पता चलते थे, कौन से जगह पे क्या हो रहा है, हमें इंडिपेंडेंस कब मिलने वाला है, कौन से जगह पे लड़ाई चल रही है, हमारे गांधी जी ने क्या किया, किस तरह से किया, इस तरह से बहुत सारी अलग अलग चीज़ों का नॉलेज मिलता था। रेडियो को प्रेफर करते थे। तो हम लोग फर्स्ट टाइम जो रेडियो आया हुआ था, रेडियो पर जो फर्स्ट कंपनी, रेडियो की जो फर्स्ट कंपनी आई हुई थी वो क्या था, उसका नाम क्या था, Indian broadcasting, Indian broadcasting company आया हुआ था, जिसे हम लोग शॉर्ट में क्या कह सकते हैं, आईबीसी कह सकते हैं। इन्होंने रेडियो को फर्स्ट टाइम अपने द्वारा लाया हुआ था, लोगों के लिए लाया हुआ था। साथ ही साथ उसके बाद बहुत सारी अलग अलग, अब जैसे एक आ जाता है तो उसके बाद बहुत सारे अलग अलग आ जाते हैं कि नहीं। तो उसके बाद जो ब्रिटिशर्स है उनके द्वारा भी अगेन लाया गया था। तो दूसरा क्या लाया गया था, Indian state broadcasting service, Indian Indian state broadcasting service, जिसका फुल फॉर्म, जिसका शॉर्ट फॉर्म क्या है, I S B S, I S B S, ठीक है, इंडियन स्टेट ब्रॉडकास्टिंग सर्विस। ये आपको याद रखना है, कुछ मेन मेन पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं, इसीलिए मैंने इन मेन मेन पॉइंट्स को यहाँ पर लिखा हुआ है आपके लिए, ठीक है। सो ये दो कंपनीज के नेम आपको मेनली याद रखना है। अगर रेडियो का ये टॉपिक आ गया, अगर क्वेश्चन आ गया इस चीज़ से रिलेटेड तो लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद जब एट्थ जून आया तब 1936 में, ठीक है, इंडिपेंडेंस नहीं था भाई हमारे पास उस टाइम पे, इंडिपेंडेंस नहीं था, ठीक है। जब इंडिपेंडेंस मिला होगा तब जब रेडियो पे न्यूज़ आया होगा, हाय क्या खुशी रही होगी ना उस टाइम पे, हम आज़ाद हो गए, हाश कभी तो आज़ाद हुए हम, शांति मिली होगी, है कि नहीं। उस टाइम के ना रेयरली कुछ लोग है होते हैं हमारे लाइफ में, अभी तो नहीं है मोस्टली। चलो, सो 1936 के टाइम पर आया हुआ था। इट वॉज नेम एज, उसका नाम क्या रखा गया था, ऑल ऑल इंडिया रेडियो। उसका नाम क्या रखा गया था, ऑल इंडिया रेडियो। एंड उसके ऊपर बहुत सारी अलग अलग चैनल्स होते थे, जो चैनल्स क्या करते थे, बहुत सारे सॉन्ग्स को प्ले कर करके बताते थे, साथ ही साथ आ, किसी किसी जगह पे कौन सी चीज़ें चल रही है, इस तरह के बहुत सारे अलग अलग न्यूज़ को भी लोगों तक पहुंचाने का काम करते थे। उसमें से एक हम सॉरी उसमें से एक हमारा आ जाता है मिर्ची। क्या मिर्ची का क्या नाम था उसका, आ, आ, क्या तो नाम था मुझे याद नहीं। हाँ, रेडियो मिर्ची। रेडियो मिर्ची से आप सभी के पास हम पहुंच रहे हैं, ठीक है। तो रेडियो मिर्ची ऐसे बहुत सारे अलग अलग रेडियो जॉकीज होते हैं जो कि क्या करते हैं, अभी भी ये चीज़ें अभी भी है, हाँ, रेडियो जॉकीज बहुत सारे बहुत बड़े बड़े रेडियो जॉकीज हैं और बहुत कमाते हैं वो, तो उसमें भी आप करियर, अगर आप बहुत अच्छा बोलते हैं तो उसमें भी आप करियर बना सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे रेडियो जॉकीज होते हैं, आरजे बोलते हैं ना हम, तो ऐसे बहुत सारे आरजेज होते हैं और वो एक एक कंपनी के लिए वर्क करते हैं, जो कि जैसे अब रेडियो मिर्ची हो गया, उसी तरह से ऐसे बहुत सारी है। आमसी मुंबई, आमसी मुंबई ये कौन तो बोलती है, एक वुमेन है, उनका नेम मुझे याद नहीं आ रहा है, आपको अगर याद आ रहा होगा ना तो आप बताना। वो बहुत सारे, वो खतरों के खिलाड़ी में भी गई है, ठीक है, तो इसकी वजह से मुझे फर्स्ट टाइम पता चला था। तो ऐसे बहुत सारे अलग अलग चैनल्स होते थे, वो चैनल के द्वारा वो लोगों के साथ क्या करते थे, कम्युनिकेट करते थे, ऐसे बहुत सारी चीज़ें वो बताते, मतलब ऐसे सॉन्ग प्ले करते थे या कुछ तो भी लोगों को एंटरटेन करने का वो काम करते थे, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं लास्ट टॉपिक की तरफ, जो कि है हमारा टेलीविज़न। टेलीविज़न हमारा सबसे फेवरेट, अभी के फ़िलहाल के टाइम पर कोई टेलीविज़न को ज़्यादा प्रेफर नहीं करता है, हम नहीं ही देखते हैं। अभी मेरा ही अगर एग्जांपल ले लो तो आप, मैं एक बार भी टीवी नहीं देखती, पूरे दिन में एक बार भी टीवी नहीं देखती। मुश्किल से मुझे एक या दो घंटे का टाइम मिलता है थोड़ा सा आराम करने के लिए, एक घंटा ही मुश्किल से मिलता है। और वो एक घंटे में भी थोड़ा बहुत फ़ोन ही चला लिया, फ़ोन पे ही सब कुछ मिल जाता है, तो हम क्या ही टीवी ऑन करें, उसमें वो इतने सारे ऐड ऐड दिमाग ख़राब हो जाता है एड्स को देख देख के। तो इसकी वजह से हम उसको प्रेफर नहीं करते मोस्टली, क्योंकि हमारा टाइम वहाँ पर वेस्ट होता है। अभी देखो, अभी सब कुछ अवेलेबल है तो हमारे पास टाइम नहीं है, और जब इतना सारा टाइम था तब कुछ अवेलेबल ही नहीं था, है कि नहीं? तो यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। चलो, तो यहाँ पर हमें क्या बताया हुआ है, दिल्ली ब्रॉडकास्टिंग सेंटर जो है ये फर्स्ट टाइम स्टार्ट किया गया था। ब्रॉडकास्टिंग सेंटर किनके द्वारा स्टार्ट किया गया था, मतलब उनका जो आ, बोलते हैं ना रिबन काट के उसका उद्घाटन करते हैं, वो किसने किया हुआ था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन्होंने किया हुआ था। कौन से जगह पर? मुंबई के अंदर किया हुआ था। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कौन है? हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर है। तो उन्होंने, सॉरी प्राइम मिनिस्टर नहीं है, प्रेसिडेंट है कि नहीं, प्रेसिडेंट थे हमारे। तो इनके द्वारा, इनके द्वारा उन, उन जो फर्स्ट टाइम ये क्या है नाम, हाँ दिल्ली, आ, हाँ दिल्ली दूरदर्शन सेंटर, इसके उसका उद्घाटन किया गया था। किनके द्वारा? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा इसे स्टार्ट किया गया था। कौन से जगह पर? मुंबई के अंदर उसे स्टार्ट किया गया था। ओके चलो, सो उसके बाद उसके अंदर बहुत सारे अलग अलग प्रोग्राम्स बनाए जाते हैं, अलग अलग बहुत सारे चैनल्स आने लग गए, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स आने लग गए थे। और अभी अगर आप देखोगे तो आपको टीवी पे स्टार प्लस दिखाई देगा, जी टीवी दिखाई देगा, सोनी दिखाई देगा, ऐसे बहुत सारे चैनल, फिर भोजपुरी वाला चैनल दिखाई देगा, मराठी वाला चैनल, तेलुगु, तमिल, सारे जितने लैंग्वेजेस होते हैं सभी के अलग अलग चैनल्स चैनल्स दिखाई देंगे। कुछ कुछ प्रोग्राम्स अगर आप देखेंगे तो एक ही प्रोग्राम आपको बहुत सारे अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस में दिखाई देते हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें शुरू हो गई थी धीरे धीरे, जैसे जैसे डेवलपमेंट होने लग गया, जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ गया, वैसे वैसे बहुत सारे अलग अलग चैनल्स आ गए थे। उसी तरह से फर्स्ट टाइम जब टीवी आया हुआ था, टीवी पे जो प्रोग्राम देता था वो ब्लैक एंड वाइट फॉर्म में होता था, उसमें हमें कोई कलर नहीं दिखाई देता था, पूरा ब्लैक एंड वाइट होता था। ठीक है, अभी भी अगर आप नाइनटीन नाइनटीन फिफ्टी के टाइम, नाइनटीन फिफ्टी नाइन, चलो नाइनटीन सेवेंटी, हाँ सेवेंटी के टाइम का, या नाइनटीन सेवेंटी टू या एटीज़ के टाइम का अगर कोई मूवी सर्च कर लो यूट्यूब वगैरह पे तो आपको कुछ तो भी नॉलेज मिल जाएगा, कुछ तो भी पता चल जाएगा। ठीक है, तो फर्स्ट टाइम जब भी प्रोग्राम आया हुआ था, कौन से टाइम पर आया हुआ था? फर्स्ट मई 1972 में आया था, जो कि ब्लैक एंड व्हाइट फॉर्म में होता है। ठीक है, ब्लैक एंड व्हाइट फॉर्म में हमें उसमें कोई कलर नहीं दिखाई देता था। ठीक है, कुछ मज़ा ही नहीं आता होगा, कोई ड्रेस ही नहीं आया, हीरोइंस के कपड़े ही नहीं दिखाई देंगे, कुछ अच्छे से गेटअप मेकअप वगैरह कुछ नहीं दिखाई देता था, बस वो ब्लैक एंड व्हाइट साड़ी पहनी हुई, बस उतना ही दिखाई देता था। ठीक है, चलो उसके आगे हमें जैसे जैसे डेवलपमेंट होने लगा अगेन, सो उसके बाद क्या आ गया, हमारा कलर टेलीविज़न आ गया। कौन से टाइम पर कलर टेलीविज़न आ गया था? फिफ्टींथ फिफ्टींथ अगस्त को 1982 में। सोचो लगभग 10 साल के बाद, 10 साल के बाद इतना डेवलपमेंट हो गया था, ठीक है। तो 82 के टाइम पर क्या आ गया था, हमारा कलर टीवी आ गया था। अब कलर टीवी आ गया तो ऐसे बहुत सारी अलग अलग चीज़ें, बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट मूवीज़ आ गई, हीरोइंस के एकदम स्टाइल ही चेंज हो गए हैं, हीरो हीरोइन सबके बहुत सारे अलग अलग कपड़े भी हमें दिखाई देते थे। साथ ही साथ बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट न्यूज़ चैनल्स हो, हो गए थे। न्यूज़ चैनल पर बहुत सारे लोग होते थे जो कि हमें न्यूज़ बताते थे, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हमें पता चलने लग गई थी, बहुत सारे लोगों ने इसके अंदर आना शुरू कर दिए थे, चैनल्स के ऊपर सीरियल्स शुरू हो गए थे। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हो गई थी धीरे धीरे, और हमें इसके अंदर आ, क्या मिल गया था, परमिशन, ठीक है। हमारा गवर्नमेंट, हमारे गवर्नमेंट से हमें 1991 के टाइम पर, कौन से टाइम पर बच्चों, 1991 के टाइम पर, 1991 के लगभग 10 से 9 साल के बाद फिर से एक और परमिशन मिल गया था। क्या परमिशन मिल गया था कि India national and international channels to telecast in India. बहुत सारे इंटरनेशनल चैनल्स भी हमारे इंडिया, मतलब इंडिया में टेलीकास्ट किए जा सकते हैं। ऐसी बहुत सारी चीज़ें आ गई थी धीरे धीरे, और ये सब गवर्नमेंट द्वारा परमिशन किया गया था। कौन से टाइम पर, 1991 के टाइम पर, ठीक है। समझो कि तभी फिर धीरे धीरे क्या हो गया, हम इंटरनेशनल लेवल पर भी बहुत सारी चीज़ें पता कर सकते थे, ठीक है। चलो आई होप सो सबको बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा, और ये सारे टॉपिक को आपको टेक्स्ट बुक में एक बार रीड कर लेना है, ठीक है। चलो आई होप सो सबको बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया होगा। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आपको आ, इसमें से पॉइंट दोबारा से निकालना ना पड़े। और जाने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना, और अगर चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। और अगर आपको मुझसे कुछ भी बातें करनी है तो आप मुझे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। चलो सो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।